तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। एक अच्छा सा प्रॉब्लम है। ये कहते हैं two small body of mass M K 10 K G and 20 K G. तो जब इस प्रॉब्लम को मैं सॉल्व करने जाता हूँ तो एक का मास कितना है, तो mass M one is equal to ten K G, तो इसको मैं मान लेता हूँ एक्स के जी। तो दूसरे का mass M two is equal to twenty K G है, तो इसको मैं मान लेता हूँ टू एक्स के जी। कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। When the separation mutual gravity released, मतलब यहाँ से रिलीज्ड किया, मतलब इनिशियल वेलोसिटी इसकी जीरो है, लेकिन इनमें अट्रैक्शन हो रहा है, तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है और ये डिस्टेंस आर है, आर की वैल्यू 1 मीटर है, this distance is R and this is basically nothing, it is the 1 metre. तो ये जो है 1 मीटर सेपरेशन है। अब तुम देखोगे यहाँ पे कि ये जो 1 मीटर का सेपरेशन एग्जिस्ट कर रहा है, फाइनली ये जो ये, ये आर बाई टू हो जा रहा है भाई, तो दिस इज बेसिकली नथिंग, ये कितना आ जाएगा, ये आर बाई टू आ जा रहा है। तो अगर ये आर बाई टू आ जाए तो इस वक्त ये चल रहा होगा, इसकी वेलोसिटी वी वन होगी, इसकी वेलोसिटी वी टू होगी। तो तुम देखोगे इसकी वेलोसिटी वी वन और वी टू की हमें वैल्यू निकालनी है। फाइनली हमें निकालना है कि वी वन कितना होगा और ए हमारा वी टू कितना होगा। तो अगर तुम देखोगे वी वन और वी टू की वैल्यू, तो सबसे पहले देखो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है तो ये जो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन लग रहा है, ये जो अट्रैक्शन ग्रेविटेशनल फोर्स है वो एक म्यूचुअल अट्रैक्शन है। तो जब ये म्यूचुअल अट्रैक्शन है कि तो ये इनका इंटरनल फोर्स है यार, तो वो जो है मोमेंटम कंजर्व है, linear momentum is conserve, linear momentum is conservation रहेगा। तो लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन लगेगा क्योंकि नेट एक्सटर्नल फोर्स जो है, नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, तो इनिशियल मोमेंटम फाइनल मोमेंटम के बराबर होगा यार। तो इनिशियल मोमेंटम जीरो है और final momentum M one V one, M one E one, ठीक है ना, एम वन, इनिशियल मोमेंटम देखो, अगर मैं देखोगे इनिशियल सिचुएशन में क्या थे भाई, इनिशियली कहाँ से छोड़े गए थे ये देखो, तो इनिशियली जब छोड़े गए थे तो उनकी वेलोसिटी जीरो थी, ठीक है ना, और फाइनली जब छोड़े दोनों की वेलोसिटी जीरो थी, तो ये इनिशियल मोमेंटम हुआ। फाइनली ये एक का मास एम वन है, वेलोसिटी वी वन है, दूसरे का मास माइनस एम टू है और वेलोसिटी वी टू है, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में है, दैट्स वाई मैं इसको प्लस ले लेता हूँ, निगेटिव ले लेता हूँ, तो ये आ जाएगा एम वन वी वन बराबर हो जाएगा एम टू वी टू। तो एम टू दूसरे वाले का जो मास है वो टू एक्स है और वी टू है और ये एक्स वी वन है, तो इसका मतलब ये हुआ यहाँ से मुझे वी वन की जो वैल्यू आ जाएगी तो V one is equal to two times V two, मतलब सॉल्व करने के बाद वाट एवर जो भी आएगा वी टू वी वन वो वी टू का टू टाइम्स होगा। तो सबसे पहले मैं वी टू निकाल लेता हूँ, तो वी वन आ जाएगा टू टाइम्स। तो अब, अब क्या करूँगा भाई, एनर्जी कंजर्वेशन लगा देता हूँ। तो by applying the law of conservation of एनर्जी। तो एनर्जी कंजर्व करा दो, तो by mechanical energy, mechanical energy initially बराबर होगा मैकेनिकल एनर्जी फाइनली। तो मैकेनिकल एनर्जी इनिशियली कितनी होगी, kinetic mechanical kinetic kinetic energy plus potential energy इन दोनों बॉडी की इनिशियली बराबर होगा kinetic energy plus potential energy finally इन दोनों बॉडी की फाइनल सिचुएशन में। तो देखो इनिशियल सिचुएशन में काइनेटिक एनर्जी तो इन दोनों का जीरो चल गया, potential energy is equal to G M M over R, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा। और मतलब एम वन एम टू ले लेते हैं, एम वन एम टू, हाँ finally kinetic energy half M one V one square plus half M two V two square is equal to potential अभी भी होगा तो M one M two over R by two, separation R by two हो गया है। तो फाइनली जब उनको देखोगे तो यहाँ से जो वैल्यू रखोगे तो minus two G X, two G X square over R is equal to half mass M, M की वैल्यू कितना था बोलो, एम की वैल्यू था एक्स, तो ये आ जाएगा V one square plus half ये टू टाइम्स एक्स और V two square minus two G M square over और ये टू ऊपर चला गया आर, मतलब कुल मिला के फोर आ गया। तो फाइनली इसको और ज़्यादा अगर सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ से सबकी वैल्यू रखो अब, तो तुम वैल्यू रखने चलेंगे हम लोग, तो चलो रखते हैं यहाँ पे। तो माइनस टू जी की वैल्यू रखते हैं six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन, ठीक है। ध्यान रखना कि सबका मैं वैल्यू रख रहा हूँ और मल्टीप्लाई कर दूँ टू से और एक्स का स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर मतलब एक्स की वैल्यू टेन था तो टेन का रेडियस कितना था, एक मीटर था, is equal to half X, X की वैल्यू टेन थी और वी वन की वैल्यू वी टू का स्क्वायर था, तो V one is equal to two times V two का स्क्वायर था, मतलब ये आ जाएगा फोर टाइम्स वी टू का square plus half two times mass की वैल्यू टेन है is equal to V two square minus four times G six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन और एक्स की वैल्यू ये आ जाएगा टेन, अरे भाई पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू रख रहा हूँ टेन का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा हाँ ये टेन का स्क्वायर और डिवाइड कर दूँ यहाँ से वन। तो फाइनली इसको इसको पूरा सॉल्व कर लोगे तो जो we to की जो वैल्यू आ जाएगी, सिर्फ we to बचेगा, तो इसको सॉल्व कर लेना तो ये आ जाएगा two point one zero into ten की power minus five metre per second. तो this is the V two finally. तो वी टू जो वी वन है वो टू टाइम्स वी टू है, तो यह आ जाएगा four point two zero into ten की power minus five metre per second. This is the V two.
तो आई होप कि आपको बेसिकली ये दोनों क्लियर हो गया, फर्स्ट और सेकंड दोनों क्लियर हो गया होगा। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन था जिसमें मोमेंटम कंजर्वेशन और एनर्जी कंजर्वेशन के बेस पे ये डेवलप किया गया था। तो thanks for watching this video.